Hello friends welcome to my channel Amma Teju.
Hindi में। हेलो अंडे आप सब कैसे हैं? आज मैंने आपको बेबी बॉय और baby girl का TIFFA स्कैनिंग रिपोर्ट बताती हूँ। ये मेरा फ्रेंड का बेबी बॉय रिपोर्ट है। ये मेरा baby girl का टोटल TIFFA स्कैनिंग रिपोर्ट है। मेरे को फ़र्स्ट प्रेगनेंसी में baby girl पैदा हुई थी।
सो प्लेसेंटा पोस्टीरियर है तो बेबी बॉय और प्लेसेंटा एंटीरियर है तो baby girl बोलते ना। सो।
अब अपन यहाँ पर देखेंगे। सो, यहाँ पर देख रहे ना मेरा फ्रेंड का नाम मनीषा। ये उसका बेबी बॉय का टोटल TIFFA स्कैनिंग रिपोर्ट। यहाँ देखो बेबी बॉय का TIFFA स्कैनिंग रिपोर्ट में placenta anterior upper segment grade one maturity है। यहाँ पर देख रहे हैं ना मेरा नाम प्रसन्ना एंड मेरे बेटी का TIFFA स्कैनिंग रिपोर्ट में placenta anterior grade one upper uterine segment बोल के है। सो, यह पर देख रहे ना बेबी बॉय का रिपोर्ट में placenta anterior upper segment grade one maturity है एंड मेरे बेटी का रिपोर्ट में भी placenta anterior grade one upper uterine segment each है। एंटीरियर है तो baby girl और पोस्टीरियर है तो बेबी बॉय बोल के ऐसा कुछ भी नहीं। आपको क्लैरिटी आए ना मैं दिखाया सो सो स्कैनिंग रिपोर्ट से एंटीरियर पोस्टीरियर प्लेसेंटा से जेंडर डिसाइड करने का फिफ्टी फिफ्टी चांसेस रहता। So baby boy and baby girl का जेंडर डिसाइड नहीं कर सकते और ना ही मान सकते। सो, अब एफ एच आर वैल्यू देखेंगे। सो बेबी बॉय का रिपोर्ट में F H R value one fifty B P M है और ये मेरे baby girl का रिपोर्ट है ना, मेरे baby girl का रिपोर्ट में F H R value one forty four B P M है। बट इधर baby girl का रिपोर्ट से बेबी बॉय का रिपोर्ट में एफ एच आर का वैल्यू बढ़ के है। सो एफ एच आर वैल्यू से भी बेबी का जेंडर डिसाइड नहीं कर सकते एंड नहीं मान सकते। तो मुझे आशा है कि आपकी ये प्लेसेंटा एंड एफ एच आर के बारे में स्पष्ट रूप से समझ गए होंगे। सो, आपको ये वीडियो यूज़फुल है तो please like and share and subscribe my channel and thank you.